Study IQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
ईश्वर की मृत्यु हो गई है और उसको हमने खुद ही अपने हाथों से मारा है। जी हाँ, God is dead and we have ourselves killed him, ऐसा कहता है अस्तित्ववादी दार्शनिक Friedrich Nietzsche. एग्जिस्टेंशियलिस्ट फिलोसोफर है जिसका नाम है Friedrich Nietzsche. वो ये कहता है कि ईश्वर की मृत्यु हो गई है और हमने खुद ही उसको मारा है, ऐसा उसको क्यों कहना पड़ा? उसका कहने का तात्पर्य है कि एक समय था जब हम ईश्वर के अस्तित्व को मानकर हम उससे डरते थे, कुछ भी गलत करने से पहले एक बार हम सोचते थे, किसी के भी बारे में कुछ भी गलत करना है, किसी के भी साथ कुछ भी गलत करना है तो हमें ईश्वर का डर था। जो भी मॉरल थे, जो भी एथिकल वैल्यूज थी, उसको हम ईश्वर का आदेश मानकर पालन करते थे और कभी भी हम इमॉरल नहीं होते थे। लोगों का भला करते थे और लोगों की भलाई में ही हम ईश्वर को देखते थे। लेकिन आज विज्ञान का युग है, टेक्नोलॉजी का युग है और आज हम ऐसा नहीं करते हैं। हमें लगता है कि जो मनुष्य है वही सर्वशक्तिमान है। एक समय था जब हम ईश्वर को सर्वशक्तिमान समझते थे, लेकिन आज के समय में हम स्वयं को ही सर्वशक्तिमान समझते हैं। हमें लगता है कि सभी चीज़ों पर हमारी पकड़ है, सभी चीज़ों पर, पूरे ब्रह्मांड पर हमारा आधिपत्य है और हम जो हैं, जो कुछ चाहें वो हम कर सकते हैं। इसलिए उसने ईश्वर को क्या कर दिया है, उसको साइड कर दिया है और अपने आप को ही विधाता बना के प्रतिष्ठित कर दिया है। तो इस तरह से तो उसका यही तात्पर्य है कि क्योंकि साइंस, विज्ञान, टेक्नोलॉजी, प्रौद्योगिकी, इनका जो युग है, इसके कारण, जिसके कारण इंसान ने स्वयं को ही स्वयंभू समझ लिया है और ईश्वर के अस्तित्व को नकार दिया है, ईश्वर का डर उसको नहीं रहा। तो इस प्रकार से वो ये कहता है कि ईश्वर को हमने खुद ही मार दिया है, ईश्वर की मृत्यु हो गई है। इस प्रकार के तर्क हमें दर्शन में मिलते हैं, फिलॉसफी में इस तरीके के कुछ स्टेटमेंट्स हैं जो हमें मिलते हैं। अलग अलग दार्शनिक अपनी अलग अलग राय देते हैं। फिर ये क्वेश्चन बहुत ही स्वाभाविक हो जाता है कि क्या ईश्वर का अस्तित्व है? Does God exist? अगर गॉड एग्जिस्ट करता है, अगर ईश्वर का अस्तित्व है, तो उसके क्या प्रमाण हैं? What are the arguments? What are the proofs for the existence of God? और अगर नहीं है तो उसके क्या प्रमाण हैं? अगर नहीं है, क्योंकि अगर हम बात करते हैं दर्शन की, अगर हम बात करते हैं फिलॉसफी की, तो there are various schools of philosophy in Indian as well as western philosophy, चाहे वो पाश्चात्य दर्शन में हो और चाहे वो भारतीय दर्शन में हो, सभी में कई सारे जो आर्ग्यूमेंट्स हैं वो दिए जाते हैं ईश्वर के अस्तित्व के को प्रमाणित करने के लिए। वहीं कुछ ऐसे दार्शनिक भी हैं जो ईश्वर के अस्तित्व को नकारते हैं और वो उसके लिए भी अपने वैलिड आर्ग्यूमेंट्स देते हैं।
वो क्या है, एक बार हम आज की इस वीडियो में उसी की चर्चा करते हैं। Hello and welcome to StudyIQ IAS. My name is Saurabh Gupta and I teach philosophy optional live at StudyIQ IAS. तो आज हम बात करने वाले हैं इस टॉपिक पर, Does God Exist, क्या ईश्वर का अस्तित्व है? इसके लिए पाश्चात्य दर्शन में जो Western philosophy है उसमें क्या क्या आर्ग्यूमेंट्स दिए गए हैं, एक बार हम उनकी चर्चा करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हमारा जो फर्स्ट आर्ग्यूमेंट है उससे। उससे पहले हम कुछ समझते हैं ईश्वर के बारे में। अगर हम पाश्चात्य दर्शन की बात करते हैं तो पाश्चात्य दर्शन में, Western philosophy में God is conceived as omnipotent, सर्वशक्तिमान माना जाता है उसको। ओमनीप्रेजेंट, सर्व व्यापक माना जाता है, वो हर जगह रहता है। He is benevolent, वो बहुत बड़ा उदार है, उसका हृदय बहुत बड़ा है, वो दयालु है। He is benevolent. तो इस प्रकार से ईश्वर को डिफाइन किया गया है कि वो सर्वशक्तिमान भी है, सर्वव्यापक भी है, वो दयालु भी है और वो सभी चीजों का रचयिता भी है। He is a creator being, he is supreme deity, he is supreme being who has created all the cosmos, who has created all the universe. ब्रह्मांड में सारी चीजों की रचना उसने की है। ऐसा पाश्चात्य दर्शन मानता है, ऐसा Western philosophy मानती है। अगर ऐसा मानता है तो इसके पीछे वो आर्ग्यूमेंट्स क्या देते हैं, क्या प्रूफ देते हैं? अगर वो ये कहते हैं कि ईश्वर एग्जिस्ट करता है, गॉड एग्जिस्ट करता है, तो गॉड के एग्जिस्टेंस के लिए वो प्रूफ क्या देते हैं, उसको एक बार हम स्टडी करते हैं। तो जो हमारा पहला प्रूफ रहेगा वो रहने वाला है ontological proof for the existence of God by Saint Anselm. ये सेंट एंसल्म है और इन्होंने ऑन्टोलॉजिकल प्रूफ दिया है। ऑन्टोलॉजिकल जो वर्ड है वो बना है ऑन्टो से, जिसका मीनिंग होता है बीइंग। जब हम बीइंग की स्टडी करते हैं that is called ontology, which is also a branch of philosophy. तो दर्शन में हम अगर ये समझेंगे कि ईश्वर के अस्तित्व का क्या प्रमाण है, तो हम पहले समझते हैं ऑन्टोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट को, जिसमें सेंट एंसल्म क्या कहते हैं इसको एक बार हम समझते हैं। ये कहते हैं God is defined as the greatest conceivable being. God is defined as the greatest conceivable being possessing all perfections. ये कहते हैं कि ईश्वर जो है वो ऐसी रचना है, ऐसा बीइंग है जो कि अपने आप में ग्रेटेस्ट भी है, महानतम है और अपने आप में परफेक्ट भी है। सभी प्रकार की जो उसमें परफेक्शंस हैं वो ईश्वर में होते हैं। आगे ये कहते हैं if God exists only in our minds as an idea then the greater being could be imagined, one that exists both in our minds and in reality. अगर ईश्वर सिर्फ हमारे मन में रहता है, अगर सिर्फ हमारे मन में रहता है तो एक विचार के रूप में ईश्वर हमारे मन में रहता है, then the greater being could be imagined, one that exists both in our minds and reality. तो हम उससे ग्रेट बीइंग की भी कल्पना कर सकते हैं। अगर ईश्वर हमारे मन में है तो मन से हम ये भी कल्पना कर सकते हैं कि ईश्वर जो है वो कोई ऐसा, उससे भी, जो हमारे मन में है उससे भी ज्यादा महान कोई हो सकता है जो हमारे मन में भी है और वो कहाँ है, वो रियलिटी में भी है, जो वास्तविकता में भी है। आगे ये कहता है however being that exists both in our minds and reality is greater than being that exists only in our minds. अब ये आगे कहता है कि ऐसा अस्तित्व, ऐसा बीइंग जो कि रियलिटी में भी है और हमारे मन में भी है, वो उससे तो बेहतर है ना जो सिर्फ हमारे मन में है, वो उससे बेहतर है जो हमारे मन में है। तो ये आगे कहता है therefore if God exists only in our minds then we can conceive of a greater being contradicting the definition of God as the greatest conceivable being. और अगर हमारे मन में सिर्फ, अगर ईश्वर ऐसा है जो कि हमारे सिर्फ मन में है, तो फिर तो ये कॉन्ट्रडिक्शन हो जाएगा कि वो सबसे ग्रेटेस्ट बीइंग है, क्योंकि ग्रेटेस्ट बीइंग है तो वो सिर्फ मन में नहीं रह सकता, वो रियलिटी में भी होगा, वो रियलिटी में भी होगा, क्योंकि वो तो ग्रेटेस्ट है, वो तो ऑल परफेक्शनिस्ट है, उसमें तो सभी प्रकार के परफेक्शंस हैं। जो सभी प्रकार के परफेक्शंस है तो वो हमारे सिर्फ मन में ही थोड़ी ना होगा, वो कहाँ होगा, रियलिटी में भी होगा। अब क्योंकि वो रियलिटी में भी है, which means God exist in reality. Since we cannot conceive of a greater being than God, it follows that God must exist in reality. क्योंकि हम ईश्वर से ऊपर किसी भी ऐसे बीइंग को कंसीव नहीं कर सकते जो कि उससे ज्यादा परफेक्ट हो रियलिटी में। इसका मतलब यह है कि रियलिटी में अगर कोई सबसे ज्यादा परफेक्ट है तो वो कौन हो सकता है, वो ईश्वर ही हो सकता है और कोई नहीं हो सकता है। Not just as an idea in our minds, hence God exist. इसका मतलब यह है कि जो ईश्वर है उसका अस्तित्व है। इसको मैं सिंप्लीफाई कर देता हूं कि सेंट एंसल्म ये कहता है कि ऐसा कोई बीइंग जो कि हमारे मन में है उससे बेहतर वो हो सकता है जो हमारे मन में भी हो और रियलिटी में भी हो। और वो क्या है, वो सबसे ज्यादा परफेक्ट है। He is all perfect and he is the greatest being. वो ग्रेटेस्ट भी है और वो परफेक्ट भी है। अगर वो ग्रेटेस्ट भी है और परफेक्ट भी है, सारे परफेक्शंस उसमें है, तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि वो सिर्फ हमारे मन में हो, वो रियलिटी में भी होगा। तो ऐसा बीइंग जो हमारे मन में भी है और जो रियलिटी में भी है वो उससे तो बेहतर है ना जो सिर्फ हमारे मन में है। इसका मतलब ये है कि वो रियलिटी में है। अब क्योंकि वो रियलिटी में है, which means God exist. ऐसा तर्क देता है सेंट एंसेल्म। इस प्रकार से वो ईश्वर के अस्तित्व को प्रमाणित करता है with the ontological proof for the existence of God. Next आगे हम देखते हैं, अगला जो प्रूफ है वो है cosmological argument. Cosmological argument that is given by Saint Thomas Aquinas. Saint Thomas Aquinas को इनके प्रूफ के लिए काफी जाना जाता है, क्योंकि इनका एक बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है ईश्वर के अस्तित्व को प्रमाणित करने के लिए। ये हैं सेंट थॉमस एक्विनास। और ये क्या कहते हैं, एक बार इसको भी देख लेते हैं। कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट में ये क्या कहते हैं ईश्वर के अस्तित्व को प्रमाणित करने के लिए? ये कहते हैं every being that exist either contingent और नेसेसरी। कॉन्टिंजेंट का मतलब है यहाँ पर एक्सीडेंटल, जो चीज अभी है और कल नहीं होगी, और जो किसी भी चीज के ऊपर दूसरी चीज के ऊपर वो डिपेंड करती है, ठीक है। और नेसेसरी का मतलब है that is all pervading and that is universal और that is eternal, जो हमेशा रहती है। जैसे कि हमने प्लेटो के आइडियाज को पढ़ा था, प्लेटो के आइडियाज जो है वो नेसेसरी हैं, और जो चीजें हैं यहाँ पर वो कैसी हैं, वो कॉन्टिंजेंटल यानी कि वो एक्सीडेंटल हैं, ठीक है। तो ये कहता है कि कोई भी ऐसा बीइंग, कोई भी बीइंग हो, या तो वो नेसेसरी होगा या फिर वो क्या होगा, वो कॉन्टिंजेंट होगा। दोनों में से कोई एक वो होगा, दोनों में से कोई एक होगा। Not every being can be contingent. अब हर चीज, हर बीइंग जो है, हर बीइंग जो है, हर एंटाइटी जो है वो कॉन्टिंजेंट नहीं हो सकता। कुछ ना कुछ तो ऐसा होगा जो नेसेसरी होगा। कॉन्टिंजेंट मतलब दूसरों के ऊपर डिपेंड रहने वाला, तो कुछ तो ऐसा होगा जो दूसरों के ऊपर डिपेंड नहीं रहता है। आगे ये कहता है therefore there exists a necessary being on which contingent beings depend, है ना। तो इसका मतलब यह है कि कोई ऐसा बीइंग एग्जिस्ट करता है जिसके ऊपर सभी कॉन्टिंजेंट बीइंग जो हैं वो डिपेंड करते हैं, और वो कौन हो सकता है? A necessary being on which all contingent things depend is what we mean by God. और वो कोई और नहीं हो सकता, वो कौन हो सकता है? वो ईश्वर ही हो सकता है। Therefore God exist. इस प्रकार से ईश्वर अस्तित्व में है। अगर हम भौतिक जगत में कुछ भी देखते हैं अपने आसपास की चीजों में, तो अपने आसपास हम कुछ भी देखते हैं तो आसपास हमारे जितनी भी चीजें दिखाई देती हैं वो सारी चीजें एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होती हैं। कुछ भी आप देख लीजिए, आप अपने फोन में अभी इस वीडियो को देख रहे हैं या फिर लैपटॉप में इस वीडियो को देख रहे हैं, उस वीडियो को चलने के लिए वो किसके ऊपर डिपेंड है? इंटरनेट के ऊपर डिपेंड है। इंटरनेट किसके ऊपर डिपेंड है? फ्रीक्वेंसी के ऊपर डिपेंड है। अब फ्रीक्वेंसी किसके ऊपर डिपेंड है? टेक्नोलॉजी के ऊपर डिपेंड है। और जो टेक्नोलॉजी डिपेंड है वो कनेक्शन, कई सारे कनेक्शंस हैं, और वो कनेक्शन इंसान के ऊपर डिपेंड है। इंसान का जो फॉर्मल कॉज है, जो उसके माइंड में आइडिया है, उसके ऊपर डिपेंड है। यानी कि कुछ ना कुछ तो ऐसा है जो हर चीज जो है अपनी दूसरी चीज के ऊपर डिपेंडेंट रहती है। हर चीज किसी न किसी चीज के ऊपर डिपेंड है। अगर हम बात करते हैं फर्नीचर की, अगर जिस कुर्सी पे अभी आप बैठे हैं या फिर जिस बेड पे अभी आप लेट के इस वीडियो को देख रहे हैं, तो वो कुर्सी बनाने के लिए किस चीज की जरूरत थी? हमें लकड़ी की या फिर लोहे की, प्लास्टिक की जरूरत थी। और जो लकड़ी है वो पेड़ के ऊपर डिपेंड थी, है ना, क्योंकि बिना पेड़ के तो लकड़ी आएगी नहीं। और जो पेड़ है वो किसके ऊपर डिपेंड था? बीज के ऊपर डिपेंड था। और बीज फल के ऊपर डिपेंड था, फल अपने वृक्ष के ऊपर डिपेंड था, वृक्ष पौधे के ऊपर डिपेंड था, पौधा बीज के ऊपर डिपेंड था। इस तरीके से ये साइकिल चलता जाता है। तो कुछ तो ऐसा होगा, कुछ तो ऐसा होगा जिसपे सारी चीजें, सारी डिपेंड रहने वाली चीजें डिपेंड होती हैं, लेकिन वो किसी के ऊपर डिपेंड नहीं रहता। वो क्या हो सकता है? कहीं ना कहीं तो ये साइकिल एंड होगा ना। वो कहाँ होता है? इस चक्र को तोड़ने के लिए थॉमस एक्विनास ने किसका कॉन्सेप्ट दिया है? ईश्वर का कॉन्सेप्ट दिया है। वो ये कहता है कि जितनी भी कॉन्टिंजेंट बीइंग्स हैं, जितने भी डिपेंडेंट प्राणी हैं, डिपेंडेंट चीजें हैं, वो सारी चीजें डिपेंड रहती हैं ईश्वर के ऊपर। इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ईश्वर का अस्तित्व है। इस प्रकार से सेंट थॉमस एक्विनास जो है वो ईश्वर के अस्तित्व को प्रमाणित करता है। नेक्स्ट है हमारे पास the design और teleological argument by William Paley. Teleological argument, teleological जो वर्ड है वो बना है टेलोस से, और टेलोस का मतलब होता है पर्पस। यहां पे ये कहते हैं कि अगर जगत में आपको जो कुछ भी दिखाई देता है, हर चीज कुछ ना कुछ पर्पस के साथ में होती है। अगर मैं वीडियो बना रहा हूं ये, तो इसका भी कुछ पर्पस था। आप इस वीडियो को देख रहे हैं, इसका भी कुछ पर्पस है। मैं यूपीएससी के लिए पढ़ाता हूं, उसका कुछ पर्पस है। आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं, उसका कुछ पर्पस है। हर चीज का एक पर्पस है, हर चीज का एक रीजन है। Every effect has a cause. और वो कॉज कौन सा हो सकता है, क्या हो सकता है ऐसा कॉज जो सारे इफेक्ट्स का कॉज हो? ठीक है, ये क्या कहते हैं आगे, all design imply a designer, यानी कि भौतिक जगत में हमें जो कुछ भी दिखाई देता है वो सब कुछ क्या है, एक डिजाइन ही तो है। कुछ ऐसी चीजें हैं जो बहुत ही बहुत ही यूनिक हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारी लाइफ में, और बहुत ही परफेक्ट से दिखाई देती हैं, और वो काफी महान डिजाइन्स हैं। A great design implies a great designer. और अगर एक बहुत महान डिजाइन है तो उसको बनाने के लिए क्या चाहिए, हमें एक महान डिजाइनर चाहिए। अगर हम जगत की बात करते हैं तो जगत में कितना अच्छा ऑर्डर बना पड़ा है, एक क्रम बना है, चीजें एक दूसरे से एकदम व्यवस्थित रहती हैं, और वो व्यवस्थित रहती हैं, किस प्रकार से व्यवस्थित रहती हैं, उनमें व्यवस्था कौन देता है, उनको बनाने के पीछे क्या कारण था, क्या पर्पस था, और अगर कुछ पर्पस था तो उसको वो पर्पस किसके माइंड में था, किसने उस पर्पस के द्वारा इन सारी चीजों की रचना की है। इतना सुंदर जगत कैसे बन सकता है, और इतना सुंदर जगत, इतना महान, इतना ग्रेट डिजाइन है ये, तो उसका डिजाइनर भी तो ग्रेट होना चाहिए। और अगर हम बात करते हैं there is great design in the world like that of great machine, बहुत सारी ग्रेट मशीनों की तरह इस जगत में डिजाइन्स हैं, जैसे कि ह्यूमन आई, मानव की आंख को देख लीजिए, कितनी ग्रेट मशीन है।
जो हमारा काम कितना सुगम बना देती है कि हम जगत के दर्शन करते हैं, पूरे संसार को हम देख सकते हैं। अगर आंखें ना हो मनुष्य के पास तो क्या है, हम इस जगत को देख नहीं सकते। हमारे लिए जगत जो है वो क्या है, बिल्कुल सूना सुनाया। दुनिया कैसी हो जाएगी, अंधेरी हो जाएगी, अंधकार में हो जाएगा। तो कितनी ग्रेट डिजाइन है जो कि ह्यूमन बींग्स नहीं बना सकते। कोई तो ऐसा होगा जो इतनी ग्रेट डिजाइन को बना सकता है, which means he is a great designer. ठीक है, और अगर हम बात करते हैं मेल फीमेल की, तो इनमें डिफरेंशिएट कौन करता है? कोई तो होगा, इंसान के हाथ में तो नहीं है ये कि भाई मेल होगा या फिर फीमेल होगा। ठीक है, Relation, DNA, male female relation या फिर डीएनए। डीएनए इंसान के हाथ की बस की बात नहीं है कि वो बना ले। कोई तो ऐसा होगा इतना ग्रेट डिजाइन उसने बनाया है, और वो ग्रेट डिजाइन को बनाने वाला कौन है? Therefore there must be a great designer of the world, that is God. उसका नाम क्या हो सकता है? ईश्वर, गॉड ही हो सकता है, क्योंकि इस जगत में हमें इतने सारे ग्रेट डिजाइन्स दिखाई देते हैं, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, टेलियोलॉजिकल आर्गुमेंट भी बोलते हैं और इसको डिजाइन आर्गुमेंट भी बोलते हैं। डिजाइन आर्गुमेंट इसलिए बोलते हैं क्योंकि इस जगत को हम डिजाइन के रूप में देखते हैं और डिजाइन को करने वाला जो है वो डिजाइनर होता है और डिजाइनर को हम देखते हैं ईश्वर के रूप में। टेलियोलॉजिकल आर्गुमेंट इसलिए बोलते हैं क्योंकि जो ईश्वर है वो क्या है, उसके माइंड में कुछ पर्पस है इस जगत को बनाने का। जो पर्पस है वो उसके माइंड में है, किसी इंसान के माइंड में तो नहीं हो सकता कि आंख को बनाने का क्या पर्पस था। हमारे बॉडी में जितनी भी चीजें हम उनको इस्तेमाल करते हैं, that's it. हम कल्पना भी नहीं कर सकते, हम सोच भी नहीं सकते कि हम और इसमें क्या ऐड कर सकते हैं, और हम सोच भी लें तो हम कुछ कर नहीं सकते इसमें, क्योंकि ये जो डिजाइन है ये इंसान का बनाया हुआ नहीं है, ये तो कोई ग्रेट बीइंग है, ग्रेट डिजाइनर है जिसने इस डिजाइन को बनाया है। और वो ग्रेट डिजाइनर कौन हो सकता है, उसका नाम कौन है, उसका नाम क्या है, वो है ईश्वर, यानी कि वो है गॉड। आगे बात करते हैं, next is moral argument. Moral argument देता है कांट। कांट ने हालांकि जितने भी proofs for the existence of God हैं सभी को क्रिटिसाइज किया है, जितने भी ईश्वर के अस्तित्व के प्रमाण हैं सभी को वो क्रिटिसाइज करता है। उसके बाद वो अपना आर्ग्यूमेंट देता है, और उसका खुद का आर्ग्यूमेंट क्या है, moral argument for the existence of God. Immanuel Kant एक जर्मन फिलोसोफर है और फिलोसफी में इसका काफी बड़ा योगदान है, तो इसके आर्ग्यूमेंट को हमें बहुत ही सीरियसली समझना होगा। ये कहता है existence of our moral sense and the universality of moral duties imply the existence of a supreme moral lawgiver which is identified as God. Simple शब्दों में अगर हम समझते हैं तो मान लीजिए आप रेलवे स्टेशन पे बैठे हैं और गाड़ी का इंतजार कर रहे हैं। आपके बगल में एक और यात्री हैं जिनको यात्रा करनी है और वो भी गाड़ी का इंतजार कर रहे हैं और वो अपना बैग जो है अपने साथ में रख के बैठे हैं, आप भी अपना सामान साथ में रख के बैठे हैं।
गाड़ी आ जाती है। गाड़ी के आने से पहले जो आपके साथ वाले जो व्यक्ति थे उनको किसी काम से जाना था, कुछ सामान खरीदने के लिए जाना था या फिर वॉशरूम जाना था, और उन्होंने कहा कि भैया मेरा ज़रा सामान देखे रहना, मैं अभी आया। इतने में गाड़ी आ जाती है। अब आपके पास दो ऑप्शन हैं। पहला ये कि आप अपने सामान के साथ में उसका भी सामान उठा लें, क्योंकि आपके पास तो अपॉर्चुनिटी है ना कि आपको तो सामान मिल गया फ्री में, पता नहीं क्या क्या बहुमूल्य चीज़ें होंगी उसमें, और आप उसको उठा के चढ़ जाते हैं गाड़ी में, क्योंकि वो तो है नहीं, वो क्या कर लेगा आपका, वो तो आपको जानता ही नहीं, वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, है ना। ऐसा भी हम एक बार सोच सकते हैं, लेकिन ऐसा हम कम सोचते हैं। हमारे मन में ये विचार आता है नहीं ये गलत है, हमें इस प्रकार से चोरी नहीं करनी चाहिए, वो नहीं देख रहा है, उसको नहीं पता तो क्या हुआ कि कौन ले गया, कोई तो है जो हमें देख रहा है, ऊपर वाला देख रहा है। ये सेंस तो हमेशा हमारे माइंड में रहता है ना कि ऊपर वाला देख रहा है। कई बार हम अकेले होते हैं और हम जो चाहें वो कर सकते हैं, हमारे पास आज़ादी होती है। कई बार इस तरीके के मौके हमारे पास होते हैं कि हम कुछ इमोरल कर सकते हैं, कुछ अनएथिकल कर सकते हैं जहां पे हमें कोई नहीं देख रहा होता है, लेकिन फिर भी हम वो काम नहीं करते हैं। फिर भी हम नहीं करते, क्यों नहीं करते? किसका डर होता है हमें? डर नहीं होता है तो कुछ तो मॉरल ड्यूटीज होती हैं जो आप फॉलो करते हैं कि नहीं हमेशा मॉरल रहना है, नीतिपूर्वक व्यवहार करना है, चोरी नहीं करनी है, झूठ कम से कम बोलना है, जितने में काम चले बस उतना बोलना है, ज़्यादा झूठ नहीं बोलना है, कुछ भी गलत नहीं करना है। तो ये जो मॉरल सेंस है ये हमें कहाँ से आता है? मान लेते हैं हमें हमारे टीचर्स ने सिखाया है, हमारे पेरेंट्स ने सिखाया है, हमें सोसाइटी ने सिखाया है, लेकिन कुछ ऐसे मॉरल्स होते हैं जो हमें किसी ने नहीं सिखाए, लेकिन फिर भी हम उनको फॉलो करते हैं ना। टीचर को किसने सिखाया? उसके टीचर ने, उसके टीचर ने, उसको टीचर को, उसके टीचर ने। जो सबसे लास्ट टीचर होगा उसको किसने सिखाया होगा? मेरी माँ को उनकी माँ ने सिखाया था, उनकी माँ को उनकी माँ ने सिखाया था, जो सबसे लास्ट सबसे पहली माँ होगी उसको किसने सिखाया था? अगर सोसाइटी की बात करते हैं, सोसाइटी हमें क्या देती है? कुछ मॉरल वैल्यूज सिखाती है कि भाई क्या करना है क्या नहीं करना है। सोसाइटी को वो रूल्स किसने दिए? उससे पहले की सोसाइटी को किसने दिए? सबसे पहला जो समाज था उसको ये मॉरल कंडक्ट किसने दिया? ये एथिकल कोड्स किसने दिए? तो कहीं ना कहीं से तो वो आए थे ना, और वो कहां से आए थे? वो ईश्वर से आए थे, वो ईश्वर ने ही दिए थे। तो सभी प्रकार के जो मॉरल्स हैं, सभी प्रकार की जो एथिकल वैल्यूज हैं, वो कहां से आती हैं? वो ईश्वर से आती हैं। अब क्योंकि ईश्वर से आती हैं, God's existence is necessary to provide a foundation for objective morality and ensure the fulfillment of moral obligations.
तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो गॉड का एग्जिस्टेंस है वो नेसेसरी हो जाता है कि सभी को मॉरल बीइंग की तरह क्या करना, उनसे एक्ट करवाना और उनके जितने भी मॉरल ऑब्लिगेशंस हैं उनको फुलफिल करवाना। तो ये काम किसका है? ये गॉड का है। इसका मतलब ये है कि जो गॉड है वो क्या करता है? एग्जिस्ट। इसका मतलब गॉड एग्जिस्ट करता है, इसका मतलब ईश्वर का अस्तित्व है। हम अकेले में भी गलत नहीं करते, हम कभी भी किसी का बुरा नहीं करते, बिना ये देखे कि हमें कोई नहीं देख रहा है, फिर भी हम कुछ भी गलत नहीं करते। तो उसका मतलब ये है कि हमें किसी का तो डर है, और वो किसका डर है? वो किसी और का नहीं, वो भगवान का डर होता है। कहते नहीं कि भगवान से डरो, है ना। हमारे मन में ये भी होता है कि एक समय ऐसा आएगा कि जब हमें भगवान को जवाब देना होगा। हालांकि ये कोई नहीं जानता कि भगवान को सच में जवाब देना होता है या नहीं देना होता है, लेकिन फिर भी हमारे मन में ये डर तो होता है ना, ये मॉरल तो होते हैं ना, ये वैल्यूज तो होती है ना। तो वो कहाँ से आते हैं? वो ईश्वर से ही आते हैं। अब ईश्वर से आते हैं, इसका मतलब ईश्वर का अस्तित्व तो है। This is how we can see that God exists according to the moral argument by Kant. अब हम बात करते हैं वेदांता फिलोसफी की। वेदांता फिलोसफी जो है हमारा भारतीय दर्शन है, और जो शंकराचार्य हैं ये इसमें देते हैं हमें ब्रह्म का कॉन्सेप्ट, निर्गुण ब्रह्म की बात करते हैं, और ये कहते हैं कि ओरिजिनल जो कार्मिक एक्शंस हैं themselves cannot bring about the proper results at some result some future time, neither can super sensuous non-intelligent qualities like adrust by themselves meditate or appropriate justly deserve pleasure and pain। यानी कि हम क्या करते हैं, हम कुछ अच्छे काम भी करते हैं, कुछ गलत काम भी करते हैं, और सभी चीजों के फल जो है वो हमें भुगतने पड़ते हैं। सभी कर्म के फल जो है वो हमें भुगतने पड़ते हैं, चाहे वो सही हो और चाहे वो गलत हो। तो हमारे सही कर्मों का फल हमें कौन देगा? हमारे बुरे कर्मों का फल हमें कौन देगा? हमारे कामों के हिसाब से। The fruits according to him must be administered through the action of a conscious agent, namely a supreme being, that is Ishwar. हम सही करते हैं, गलत करते हैं, इसका जो मॉरल गवर्नर है वो कौन होगा? हमने कितने अच्छे काम किए, हमने कितने बुरे काम किए, हमने कितने पुण्य किए, कितने पाप किए। पुण्य का मतलब है अच्छे काम, पाप का मतलब है गलत काम। हमने कितने पुण्य किए, कितने पाप किए, इसका हिसाब कौन रखता है, इसका लेखा जोखा कौन रखता है, और उसके अकॉर्डिंग हमें जो हमारे कर्मों के फल हैं वो हमें कौन प्रोवाइड कराता है, वो कर्म के फल का दाता कौन है? वो कोई और नहीं हो सकता, कोई कॉस्मिक एजेंट ही हो सकता है, वो कोई कॉस्मिक एजेंट ही हो सकता है, ठीक है। और वो कौन हो सकता है? वो सुप्रीम बीइंग हो सकता है, that is called ईश्वर और गॉड, ठीक है। The Nyaya school make similar arguments. जो न्याय स्कूल ऑफ थॉट है गौतम का, वो भी यही आर्गुमेंट देता है, क्योंकि हम कौन हैं, हम मनुष्य हैं, फाइनाइट बीइंग है, हम कुछ कर्म करते हैं, कुछ सही होते हैं, कुछ गलत होते हैं, तो उन सही या गलत कर्मों का फल हमें कौन देता है? वो हमें ईश्वर देता है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं देयरफॉर गॉड मस्ट एग्जिस्ट। तो वेदांत दर्शन ये कहता है क्योंकि हम सही और गलत कर्म करते हैं तो सही और गलत कर्मों का हिसाब रखने के लिए, उसके कर्मों को हमें, कर्मों के हिसाब से हमें फल देने के लिए कोई ना कोई तो मॉरल गवर्नर होना चाहिए, और वो मॉरल गवर्नर कोई और नहीं है, वो ईश्वर है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो ईश्वर है वो अस्तित्व में है, गॉड जो है वो एग्जिस्ट करता है। अगला आर्गुमेंट क्या है, इसको हम देखते हैं। जैनिज्म क्या कहता है? हालांकि जो जैनिज्म है वो एक नास्तिक दर्शन भी है और अनीश्वरवादी दर्शन भी है। नास्तिक इसलिए क्योंकि ये वेदों की प्रमाणिकता को नहीं मानता। बुद्धिज्म भी नास्तिक और अनीश्वरवादी दर्शन है, वो भी ना तो वेदों को मानता है और ना ही वो ईश्वर को मानता है। और अगर हम बात करते हैं चार्वाक की, तो चार्वाक भी ईश्वर और वेदों को दोनों को नहीं मानता। तो ये तीनों ही दर्शन अनीश्वरवादी भी हैं और ये नास्तिक भी हैं। तो जैनिज्म क्या कहता है? Jainism believes that universe and all its substances or entities are eternal. It has no beginning or end. With respect to time, अगर हम समय की बात करते हैं तो इसमें जितनी भी चीजें हैं, जितना भी जो भी सब्सटेंस है, ठीक है, वो सारी चीजें कैसी हैं? वो सब इटर्नल हैं, यानी कि वो शाश्वत हैं, जिनका ना तो कोई आदि है और ना ही कोई अंत है, ना तो कभी शुरू हुई थी और ना ही वो कभी खत्म होंगी। ठीक है। Universe runs on its own accord by own cosmic laws, और ब्रह्मांड के खुद के अपने कुछ नियम हैं जिसके अनुसार वो चलता है। इसको चलाने के लिए किसी ईश्वर की जरूरत नहीं है। All the substances change और मॉडिफाई their forms continuously, सभी चीजों में चेंज होता है लगातार। Nothing can be destroyed और क्रिएटेड इन the universe, किसी भी चीज को ना तो डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, ना ही किसी भी चीज को क्रिएट किया जा सकता है, जैसा कि साइंस भी कहता है। हर चीज को हम साइंस के रूल्स को समझ के बस मॉडिफाई कर लेते हैं कुछ समय के लिए, और हमें लगता है कि देखो मैंने कैमरा बना दिया, देखो हमने मोबाइल फोन बना दिया, जबकि हमने ना तो उसमें कुछ एनर्जी को प्रोड्यूस किया है और ना ही हमने एनर्जी जो है वो कुछ कम की है, ना ही हमने प्रोडक्शन किया है, ना ही हमने डिस्ट्रक्शन किया है, बस हमने चीज़ों को इधर से उधर उठा के रख दिया है और समय आने पर वो सारी चीज़ें वापस वहीं चली जाती हैं जहां से वो आई थी। तो इस प्रकार से जो ब्रह्मांड है वो अपने खुद के नियमों पे चलता है और सारी चीज़ें अपने आप से व्यवस्थित होती हैं ब्रह्मांड के खुद के नियमों पर। इंसान का इस पे कोई विवश नहीं होता। There is no need of someone to create or manage the affairs of the universe. अब जो यूनिवर्स है, जो ब्रह्मांड है, उसके अफेयर्स को संभालने के लिए किसी भी बीइंग की जरूरत नहीं है, किसी भी एजेंट की जरूरत नहीं है, किसी भी ऐसे व्यक्ति की जरूरत नहीं है जो इस ब्रह्मांड को चलाए। ऐसा जैनिज्म कहता है। Hence Jainism does not believe in God. इस तरीके से ये ईश्वर में विश्वास नहीं करते हैं कि वो क्रिएटर है या फिर वो सर्वाइवर है या फिर वो डिस्ट्रॉयर है। जैसा कि हिंदुइज्म में बोलते हैं ना कि GOD, G for generator, Brahma, O for operator यानी कि विष्णु, डी फॉर डिस्ट्रॉयर यानी कि लॉर्ड शिवा, भगवान शिव। ठीक है, तो ऐसी किसी भी कॉन्सेप्ट में ये विश्वास नहीं करते, ना तो वो क्रिएटर है, ना ही वो सर्वाइवर है, और ना ही वो डिस्ट्रॉयर है। किसका? यूनिवर्स का। वो ऐसा कोई भी काम नहीं करता। यूनिवर्स जो है, जो ब्रह्मांड है, वो अपने खुद के नियमों पर चलता है। However Jainism does not believe in God as a creator but as a perfect being. लेकिन वो परफेक्ट बीइंग के माध्यम से ईश्वर में विश्वास करता है। तो इसका मतलब यह है कि जो व्यक्ति अपने कार्मिक एक्शन से ऊपर उठ के जो अपने कर्म के बंधनों को तोड़ देता है और इस जगत के जितने भी बंधन हैं सभी से मुक्त हो जाता है, मोक्ष की प्राप्ति कर लेता है, तो उसको जिन बोलते हैं और उसी को ईश्वर की उपाधि दे दी जाती है। वो ईश्वर के समान हो जाता है, ईश्वर नहीं होता हालांकि वो ईश्वर के समान हो जाता है, क्योंकि ईश्वर जैसे कुछ गुण उसमें आ जाते हैं। क्लियर? तो इस तरीके से जो आर्ग्यूमेंट्स हैं वो जैनिज्म के हैं कि वो ईश्वर को नहीं मानते लेकिन वो परफेक्ट बीइंग को मानते हैं। Now we are going to discuss the criticism of the proofs for the existence of God, क्योंकि जितने भी अभी तक हमने प्रूफ्स पढ़े हैं ईश्वर के अस्तित्व के, उनको कौन कौन क्रिटिसाइज करता है और कैसे करता है। सांख्य दर्शन की अगर हम बात करते हैं, सांख्य दर्शन के जो प्रणेता हैं वो महर्षि कपिल हैं। हालांकि ये खुद विष्णु के अवतार माने जाते हैं, लेकिन उसके बाद भी ये ईश्वर के अस्तित्व को प्रमाणित नहीं करते। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि ईश्वर के अवतार खुद ही, भगवान के अवतार ही भगवान को नहीं मानते। और ये क्या कहते हैं, क्योंकि ईश्वर के अस्तित्व को प्रमाणित नहीं किया जा सकता, इसलिए हम इनके अस्तित्व की बात ही नहीं करते। ये क्या कहते हैं, the existence of Ishwar God can not be proved and hence can not be admitted to exist, क्योंकि इसको प्रूव नहीं कर सकते इसलिए हम उसके एग्जिस्टेंस की हम बात नहीं करते। Classical Sankhya argues against the existence of God metaphysical on metaphysical grounds, यानी कि कोई भी मेटाफिजिकल ऐसी एंटाइटी नहीं होती जिसको हम ईश्वर मानते हैं। जो हमारा क्लासिकल सांख्य है वो ये बात कहता है। For instance, it argues that an unchanging God cannot be the source of an ever-changing world. यानी कि जो ऐसा जगत जिसमें हमेशा कुछ ना कुछ चेंज होता रहता है, जो जगत है उसमें हर क्षण हर सेकंड में कुछ ना कुछ चेंज हो रहा है, उसको बनाने वाला कोई ऐसा बीइंग हो जो कि नेवर चेंजिंग है, ये कैसे हो सकता है? उसमें खुद में कोई चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन वो जिस चीज को बना रहा है जगत को, उसमें चेंज हो रहा है। ठीक है, तो ये बात तो बिल्कुल भी मानने वाली नहीं है। इस तरीके से ये कहते हैं कि जो गॉड है उसके अस्तित्व को हम प्रमाणित नहीं कर सकते, इसलिए हम उसके अस्तित्व की बात ही नहीं करते। नेक्स्ट है चार्वाक। चार्वाक जो है ये नास्तिक भी है, अनीश्वरवादी दर्शन भी है, ना तो ये वेदों को मानता है ना ही ये ईश्वर को मानता है। ये कहता है त्रयो वेदस्य कर्तारो भंड धूर्त निशाचरा, तीनों वेदों के जो रचयिता है वो भंड धूर्त निशाचर हैं। ईश्वर राक्षस, सभी प्रकार के जो कॉन्सेप्ट है वो इन्हीं ने बनाए हैं। स्वर्ग नरक, अच्छा बुरा, जितने भी कॉन्सेप्ट हैं, आत्मा परमात्मा, स्वर्ग नरक, पाप पुण्य, सभी कॉन्सेप्ट इन्हीं ने बनाए हैं। तो इनके चक्करों में ना पड़ो। यावत जीवे सुखम जीवे ऋणम कृत्वा घृतम पीवे, जब तक जियो सुख से जियो, घी पियो भले ही उधार लेके पियो, ऐसा ये कहते हैं। तो ये कभी भी ईश्वर की बात नहीं करते, किसी भी ऐसी मेटाफिजिकल एंटाइटी की बात नहीं करते जिसको ये देख नहीं सकते, क्योंकि इनके लिए जो ओनली सोर्स ऑफ नॉलेज है that is प्रत्यक्ष और परसेप्शन। तो क्योंकि ईश्वर को हम परसीव नहीं कर सकते, क्योंकि ईश्वर को हम परसीव नहीं कर सकते तो ईश्वर के बारे में हम बात ही नहीं करते। क्योंकि ईश्वर को हम देख नहीं सकते तो ईश्वर के बारे में हम बात ही नहीं करते, तो हमारे लिए ईश्वर है ही नहीं, ऐसा चार्वाक कहते हैं। Heterodox Indian philosophy states that there is no God, sansar, rebirth or karma, no duty, no fruits of merit or sin. Proponents of school of Mimamsa, which is based on rituals and orthopraxy, decided that the evidence allegedly proving the existence of God is insufficient. मीमांसा जो दर्शन है वो ईश्वर के अस्तित्व के बारे में जितनी भी बातें करता है वो इनसफिशिएंट है, वो प्रूफ्स जो है वो इनसफिशिएंट है, वो प्रमाणित नहीं कर सकते। They argue that there is no need to postulate a maker for the world, just as there is no need for an author to compose the Vedas or a god to validate the rituals. ठीक है, यानी कि अगर आप ये कहते हैं कि जो वेद हैं उनका कोई कंपोजर नहीं है, मीमांसा यही तो कहता है कि जो वेद हैं उनका कोई कंपोजर नहीं है, उनको कोई लिखने वाला नहीं है, किसी ने उसको लिखा नहीं है, वो अपने आप से प्रकट हुए हैं। तो इस तरीके की बातों को वो नहीं मानते हैं कि कोई चीज़ अपने आप प्रकट हो जाती है। इस तरीके से कुछ मेटाफिजिकल एंटाइटीज हैं, ईश्वर हो गया, जगत हो गया, आत्मा हो गई, परमात्मा हो गई, तो इस तरीके के जो कॉन्सेप्ट हैं इनमें विश्वास नहीं करते। आत्मा के नहीं होने के लिए भी आर्ग्यूमेंट्स देते हैं। ये कहते हैं कि जिस प्रकार से मेहंदी में अपने आप से कोई रंग नहीं होता, लेकिन मेहंदी को अगर घिसा जाता है और हथेली पर लगाया जाता है तो लाल रंग आ जाता है। पान में अपना लाल रंग नहीं होता, लेकिन पान में चूना और कत्था मिलाया जाता है और उसको दांतों से चबाया जाता है तो लाल रंग आ जाता है। उसी प्रकार से जब चार तत्व आपस में मिलते हैं, पृथ्वी, जल, अग्नि और वायु, आकाश तत्व को ये नहीं मानते। तो जब ये चार तत्व आपस में मिलते हैं, शरीर की उत्पत्ति होती है तो शरीर में आत्मा अपने आप आ जाती है, और जब चारों तत्व अलग होते हैं तो आत्मा भी खत्म हो जाती है, यानी कि शरीर के साथ में आत्मा भी अंत हो जाती है। तो शरीर के साथ में आत्मा का भी अंत हो गया, यानी कि देहात्मवाद में भी विश्वास करते हैं, देह के साथ में आत्मा का भी अंत हो गया। अब इसका मतलब यह है कि ना तो आत्मा में विश्वास करते हैं, अब क्योंकि आत्मा में विश्वास नहीं करते यानी कि ये किसी भी प्रकार की मेटाफिजिकल एंटाइटी में विश्वास नहीं करते that can not be perceived through our sense organs. और इनके लिए प्रमाण जो एकमात्र है ज्ञान के प्राप्ति का, according to them there is only one source of knowledge, that is perception, and since we can not perceive God, therefore God can not exist for them. ईश्वर इनके लिए अस्तित्व में नहीं है। इस प्रकार से हमने देखा कि फिलॉसफी जो है, फिलॉसफी में अलग अलग इंडियन स्कूल्स, अलग अलग वेस्टर्न स्कूल्स ऑफ थॉट हैं जो ईश्वर के अस्तित्व की बात भी करते हैं, कुछ प्रमाणित करते हैं और कुछ उसका खंडन भी करते हैं। अब ये हमारे ऊपर है कि हम किस प्रकार से ईश्वर को समझते हैं, हमें कौन सा वाला आर्ग्यूमेंट जो है वो पसंद आता है। और क्योंकि हम फाइनाइट बीइंग हैं, हमारी जो नॉलेज है वो हमारे सेंस ऑर्गन्स के ऊपर डिपेंड करती है। और हम क्या करते हैं, हमारी जो नॉलेज है, हमारा जो ज्ञान है वो सापेक्ष है, वो निरपेक्ष नहीं है। सापेक्ष का मतलब है कि वो रिलेटिव है, that is not absolute. अब क्योंकि वो रिलेटिव है तो उसका जो रिलेशन है वो किससे होता है? रीजन से होता है, रिविलेशन से होता है, फेथ से होता है। रीजन का मतलब यह है कि बुद्धि से हम ये मानते हैं कि ईश्वर एग्जिस्ट करता है। रिविलेशन का मतलब यह है कि कई बार हम ईश्वर के ऐसे कुछ चमत्कारों को देखते हैं कुछ धार्मिक स्थानों पर, तो हमें ऐसा लगता है कि ईश्वर है। और अगर हम फेथ की बात करते हैं, फेथ का मतलब होता है आस्था, और जब हमारे अंदर आस्था होती है तो हमारे लिए तो पत्थर में भी भगवान है, और जब आस्था नहीं है तो भगवान हमारे सामने प्रकट भी हो जाएंगे, फिर भी हम उनको ये कहेंगे कि ईश्वर हमारे लिए नहीं है। So it all upon us, ये हमारे ऊपर ही डिपेंड करता है कि हम ईश्वर को किस प्रकार से कंसीव करते हैं। हम उसमें रीजन के द्वारा करते हैं, बुद्धि के द्वारा करते हैं, रिवीलेशन उसको रिवील होते हुए देखते हैं, प्रकट होते हुए देखते हैं, या फिर हम उसको फेथ यानी कि आस्था के आधार पर देखते हैं। ये हमारे ऊपर है। और जब भी हम इनमें से कोई भी तरीका अपनाते हैं तो इन कोई भी तरीके में से हम इनमें से जितने भी हमें आर्ग्यूमेंट्स फिलोसोफर्स ने दिए हैं, ये हमें सारे जो हैं वो वैलिड आर्ग्यूमेंट्स लगते हैं। क्योंकि अगर हम ये मानते हैं ईश्वर अस्तित्व में है तो सच में है, और अगर हम नहीं मानते हैं तो हमें वो आर्ग्यूमेंट्स पसंद आएंगे जो कि सांख्य देता है या फिर चार्वाक देता है। Okay, so this is all about this class. I hope it was interesting to you. Thank you. Have a good day. Good luck. Stay tuned to StudyIQ IAS. Thank you.
Study IQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।